पियाजे की जो अप्रोच थी कॉग्निटिव मॉडल में, जो उनका काम है, उसमें चार स्टेजेस हैं डेवलपमेंट की, जो कि पहली उसकी स्टेज है जिसको कि उन्होंने सेंसरी मोटर का नाम दिया, जो कि इन्फेंसी से लेके बर्थ से लेके तकरीबन दो साल तक की उम्र के बच्चे के ज़िंदगी में रूनुमा होने वाली तब्दीलियाँ, वो किस तरह से सीखता है, उसके बारे में एक्सटेंसिव वर्क है। जो उनका दूसरा मॉडल है या दूसरा उनका डेवलपमेंटल स्टेज है, वो प्री ऑपरेशनल के नाम से है, जिसमें कि दो साल से लेके तकरीबन सात साल तक की उम्र के बच्चे के बारे में सीखा जाता है। तीसरा उनका जो अप्रोच है वो कॉन्क्रीट ऑपरेशनल है, जो कि सात साल से ग्यारह साल तक के बच्चे के लिए है, कि जिसमें उसकी लर्निंग प्रोसीजर कैसे हो रहा है, किस तरह से उसका मेंटल मॉडल है, किस तरह से उसमें आ, वो बेसिक प्रिंसिपल स्कीमा के एंड अडेप्टेशन ऑफ मॉडल के हैं। And then the fourth stages जिसमें कि वो आप फॉर्मल ऑपरेशनल पे चले जाते हैं, जो कि ग्यारह साल और उससे बड़ी उम्र के जो बच्चे हैं और जो लर्नर्स हैं उनके बारे में उसका काम मौजूद है, जो कि उनके तमाम इस सारी रिसर्च की जो काम है वो उन्होंने तकरीबन निस्फ दिहाई पर हम उसे मुहीत देखते हैं, जिसमें उन्होंने अपनी रिसर्च को जारी रखा और उन्होंने ये देखा कि कैसे एग्जिस्टिंग नॉलेज से न्यू नॉलेज की क्रिएशन या उसकी रिट्रीव करने की तरफ एक इंसान एक बच्चे पैदाइश से लेके आगे बढ़ता जाता है। वेरी इंटरेस्टिंगली, अगरचे हमें इसमें डायरेक्ट कोई एक्सटेंसिव रिसर्च नहीं है, but you may find it interesting कि हमारे अपने दीन में भी इसकी बहुत ज़्यादा अमल दखल और इसके बारे में हदायत मौजूद है, जहाँ पे कि कहा जाता है कि आगाज़ से लेकर पैदाइश से लेकर अंजाम तक लर्निंग का प्रोसीजर जारी रहता है और उसको रोकना नहीं चाहिए और उसे रोक उसे जारी रखने को फ़रीज़ा भी कहा गया है। पियाजे की अगर हम कॉग्निटिव डेवलपमेंट की स्टेजेस में पहली स्टेज को के बारे में जानना चाहें, जिसको हम सेंसरी मोटर का नाम पियाजे ने दिया हमारे लिए, और वो बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चे के लिए होती है। ये वो अरसा है जिसमें कि बच्चा इस दुनिया में पहली बार आंख खोलता है। उसके लिए कितना बड़ा ये एक रेवोल्यूशन है, एक इनकलाब है, जिसमें कि हर दिन सांस लेने से लेकर अपनी पहली एक नूर की किरण जो उसकी आंख में आती है उससे लेकर वो अपने इर्द गिर्द जो इंसानों को देखता है उसके मुतल्लिक वो क्या सोचता है, जो कि शायद उसके साइज़ से कंपेयर करके बहुत बड़ी क्रिएशन उसको नज़र आती होंगी, वो तमाम तर चीज़ों को किस तरह सीखता है, उसकी आप पेस ऑफ लर्निंग का अगर अंदाज़ा करें तो हम अप्रिशिएट किए बगैर नहीं रह सकते कि इस स्टेज पर होने वाली लर्निंग इंतहाई फ़ास्ट है।
जिसमें कि बच्चा हर दिन के साथ चंद महीनों, चंद हफ्तों का बच्चा पैदाइश के वक्त के बच्चे से बहुत फ़र्क होता है। चंद महीनों का बच्चा इतनी चीज़ें सीखता है जो कि पहले मुस्कुराने लगता है, फिर रिस्पॉन्स देने लगता है, फिर इंटेंशनल एक्शंस उसमें आ जाते हैं, which is absolutely wonderful. So this is a beautiful phase within every human being's life, जिसको के पेरेंट्स, उसके इर्द गिर्द उसके relatives, they enjoy a lot. And if they have good knowledge of this phase, obviously they will give us a, a human being, a citizen later on, जो कि एक बेहतर क्वालिटीज़, बेहतर कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ सोसाइटी को मिलता है। Again, if we just link it to our own religion, we would like to see that that is why Allah has given a lot of emphasis that parents और बच्चों के दरमियान इंटरेक्शन कितना इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस स्टेज पर टीचर्स या फॉर्मल स्कूलिंग नहीं है। इस स्टेज पर जो बेहतरीन जो एक दरसगाह है वो बच्चे के अपने पेरेंट्स और उसके घर का माहौल है। So what happens according to Piaget कि the child identifies objective permanence. ये नहीं होता कि आंख ओझल पहाड़ ओझल की स्टेज से बच्चा निकल जाता है। जो वो देखता है उसको वो सीखता है और उसके माइंड में वो चीज़ें स्टोर होने लगती हैं। सो ऑब्जेक्टिव्स की परमानेंस हमें देखने को मिलती है। Recognition of ability to control objects and acts intentionally. शुरू के दिनों में बिल्कुल हो सकता है कुछ अनइंटेंशनल हरकतें भी हों, कुछ अनइंटेंशनल गर्दन का हिलना, सर का ना ठहराए जाना, but after few days we like to see कि हमारा बच्चा बहुत जल्दी से हर हरकत इंटेंशनल करने लगता है। हंसी, उसका उठना जागना, उसका रोना, सर्टन मैसेज उसमें मौजूद होता है। बर्थ से लेके दो साल तक के बच्चे में जो एक तीसरी अहम चीज़ देखने की है वो ये है कि deals with reality in terms of sensation and motor movement, कि वो रियलिटी में सेंसेशन के साथ और मोटर मूवमेंट के साथ हाथों की मूवमेंट, वो कुछ हाथ बढ़ा के पकड़ने की भी कोशिश शुरू करता है। ये सब तब्दीलियाँ उसके लिए दो साल तक रूनुमा होने लगती हैं, जिसका कि एक स्कीमा उसके माइंड में चल पड़ता है।